हेलो एव्रीवन, वेलकॉम अगें टू लंड़े देतीमन तो हम करने वाले हैं आज चैप्टर नंबर 4, 9th क्लास का राजिस्थान में जन जातियों के आंदोलन तो जो बुक्स आपकी अभी स्कूल में चल रही है, उसे ही हम लोग कर रहे हैं जिसमें राजिस्थान का जो इतिहास है, भूगोल है और आपकी जो पॉलिटी है, वो बहुत अच्छे से दी हुई है और हर एक कुश्चन जो कि आपको एक्जाम में देखने को मिलता है आगे जो भी आपके एक्जाम होंगे, जिसमें रीट प्री का जो एक्जाम होगा उसमें आप देखिएगा, साट में से आपके जो हैं 57-58 कुश्चन जो हैं वो इन्ही बुक्स में से जो हैं वो पहले भी आये थे और अब भी आएंगे क्योंकि सलेबर जो है, वो वही है, अभी कोई भी चेंज नहीं किया गया है ठीक है, इसके अलावा रीट का जो मेंस का एक्जाम होगा जहां लेवल 1 के 90 मार्क्स पूछे जाएंगे, राजिस्थान जी के के तो वो आपके इन्हीं बुक्स में से आएंगे, RBSC की बुक्स में से ही आएंगे और लेवल 2 के जो की 70 मार्क्स आपके पूछे जाते हैं, वो भी इन्हीं बुक्स में से आने वाले है इसके अलावा 2 ग्रेट का एक्जाम जो की अनुमान है कि आपके जो रीट मेंस का एक्जाम है उससे पहले ही आपका एक्जाम ये हो जाएगा, 2 ग्रेट का तो उसमें आपके 80 मार्क्स जो है वो इन्हीं बुक्स में से आने वाला है, RBSC की बुक्स और इसके अलावा जो अभी स्कूल में आपकी चल रही है जिने में आपको पढ़ा रही हूँ ठीक है, तो इन्हीं मैंसे आएगा इसके अलावा आप देखिए 1 ग्रेट का प्रियोग साला सहायक, कम्प्यूटर सहायक, RAS, Assistant Professor के जो भी अभी एक्जाम होंगे वहाँ आपको यही question मिलने वाले हैं और आप देखिएगा हर एक question जो की बहुत ज़्यादा important है और मैंने बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को chapter पढ़ाया और उसके बाद question answer करवाए है ठीके तो इन books को जो है वो बिल्कुल भी आप ऐसे ना समझें कि इन books में ऐसे जो है वो आपको एक्जाम नहीं आता है या पर आप कोई guide खरीदें guide खरीदने की गलती आप नहीं करेंगे ठीके इन books को ही आप लोगों को पढ़ना है और जो लोग books नहीं पढ़ पाते हैं वो इन question answer को follow करें PDF लें ताकि आपका कम से कम समय में जो है वो आपका पूरा syllabus cover हो तो चलिए start करते हैं question one देखें मेरों द्वारा आवाद शेत्र किन रियासतों के संयक्त रूप से अधीन था मेरों द्वारा आवाद शेत्र किन रियासतों के संयक्त रूप से अधीन था तो इसका सही answer है मेवाड मारवाड और अजमेर तो मेरों द्वारा जो आवाद शेत्र का जो भू भाग था इस पर म मिवाड, मारवाड और ये अजमेर इसके अंतर गतिये आता था ठीक है अगला देखिये question 2 मेर विद्रोह कब प्रारंब हुआ तो यह 1818 इसवी में प्रारंब हुआ मेर विद्रोह कब प्रारंब हुआ 1818 इसवी में प्रारंब हुआ भील विद्रोह के समय उद्यपुर का political agent कौन था तो वह था कंडल जैम्स टॉड कौन था कंडल जैम्स टॉड भील कौन से करवसूला करते थे जो अधिकार उनसे बाद में छीन लिया गया भील कौन से करवसूला करते थे जो अधिकार उनसे छीन लिया गया तो ये बोलाई कर और चोकीदारी कर तो ये वसूला करते थे और जो की अधिकार जो है इनसे अंगरीजों के द्वारा छीन लिया गया था उसके बाद next देखिए, question 5 है, मेवाड भील कोर की स्थापना कब हुई? मेवाड भील कोर की स्थापना कब हुई? अच्छे से इन question answer को आप देखें और याद करें, क्योंकि आपके पास देखें, यदि आपipरी का एक्जाम दे रहे हैं, तो आपके पास लगभग जो है वो धाई महीने का ही समय है जहां आपको RBSC की जो सभी books है 6 से 10 तक की वो आपको अच्छे से जो है वो learn करनी पड़ेंगी ठीक है उनकी question answer PDF यदि आपने लिये हैं तो आप अभी से ही जुट जाएं और उनको याद करें क्योंकि एक question भी जो है वो आपका बाहर नहीं जाएगा और ऐसा बिलकुल नहीं सोचेगा कोई भी कि हमें जो है के वल 60% marks ही लाने हैं क्योंकि आप यदि 120-110 लेकर चलोगे तब ही आपके जो है वो 90 नमबर आएंगे ठीक है मेवाड भीलकुल का मुख्याले कहां रखा गया तो इसका जो मुख्याले है वह खेरवाडा उद्यपुर में रखा गया नेक्ट देखें गोविंद गिरी कहां के मूल निवासी थे तो ये बेड़सा गाउं डुंगरपुर के निवासी थे गोविंद गिरी किस जाती से संबंदित थे तो वे बंजारा जाती से संबंदित थे गोविंद गिरी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे इसी तरीके के कुश्यन जो है वो आपके एक्जामे पूछे जाते है ठीक है? गोविंदगिरी के अध्यातमिक गुरू कौन थे? तो वे साधु राजगिरी थे अगला दीखिए गोविंदगिरी ने भीलों में सामाजिक सुधार हेतु किस पन्त की स्थापना की? तो इन्होंने भगत बंत की स्थापना की फिर देखें गोविंद गिरी की गति विदियों का केंदर कौन सा इस्थान था? गोविंद गिरी की गति विदियों का केंदर जो है वह कौन सा इस्थान था? तो वह था बेड़ सा डूंगरपुर कौन सा था बेड सा डूंगरपुर गोविंद गिरी के नेतरतों में किस इस्थान पर भीलों ने अंगरीजों का मुकाबला किया गोविंद गिरी के नेतरतों में किस इस्थान पर भीलों ने अंगरीजों का मुकाबला किया था गोविंदगिरी को जेल से रिहा करने के बाद किन राजियों में प्रवेस निशेद था इन राजियों में प्रवेस वो नहीं करेंगे ऐसा जो है उनको कहा गया था ठीक है उनको जो है आजिवन कारा वास की सजा हुई लेकिन बाद में जो है जब लोग जो है उनको बाहर निकालने के लिए अंदोलन करने लगे तो उनको 10 वर्ष की सजा हुई फिर साथ वर्स की जो है बाद उनको जो है रिहा कर दिया गया इस सर्थ पर कि सूंत डूंगरपुर बासवाड़ा कुसलगर इडर राज में जो है वो प्रवेश नहीं करेंगे इस से जो है वो भार वो रहेंगे कारावास की सजा के बाद किस शेत्र में गोविंद गिरी ने अपना अंतिम समय व्यतीत किया तो इन्होंने जालोद गाओं पंच महल जिला और एहमदावाद संभाग यहां पर अपना अंतिम समय व्यतीत किया मोती लाल तेजावत किस जाती के थे तो ये ओसवाल बनिया थे कौन थे ये ओसवाल बनिया थे देखिए मेरे से जितना हो सकेगा मैं आप लोगों के लिए करूँगी और ऐसा हमेशा करूँगी कि स्टुडेंट को कम से कम परिशानी हो और उनको अधिक से अधिक जो है वो मैटेरियल मिल सके तो इसी उद्धेश से जो है ये कोशेनांसा सीरी जो आप लोगों के लिए चलाई गई है मुति लाल तेजावत ने किनहे संगटित किया तो इन्होंने गिरास लिया और भील जो थे इनको संगटित किया था तो इन्हों ने पर्चून की जो दुकान होती है तो वहाँ पर कारे करना प्रारम किया किया मोती लाल ते जावत ने आदिवासियों के सुधार है तो किस आंदोलन की सुरुआत की मोती लाल ते जावत ने आदिवासियों के सुधार है तो किस आंदोलन की सुरुआत की तो इन्होंने एकी आंदोलन की सुरुआत की मोती लालते जावत ने एकी आंदोलन की सुरुआत की किस मेले के माध्यम से मोती लालते जावत ने आदिवासियों से अपने संबंद मजबूत किये तो वह था चित्रे विचित्रे का मेला चित्रे विचित्रे का मेला था इसके माध्यम से मोती लालते जावत आदिवासियों से सामने मिलते हैं उनसे रूवरू होते हैं और अपने संबंद मजबूत बनाते हैं उद्यपूर के बाद मोती लालते जावत ने किस शेत्र को अपनी करम भूमी बनाया उदैपुर के बाद मोती लालते जावत ने किस शेतर को अपनी करम भूमी बनाया तो सिरोही को उन्होंने अपनी करम भूमी बनाया तो यह question answer आपको कैसे याद होंगे वीडियो जो है वो आप starting से end तक जो है वो लगातार ऐसे सुनिये जैसे कि आप कोई गाना सुन रही हों ठीक है जब आप वीडियो को जो है दो तीन बार सुन लेंगे तो यह बिलकुल question answer आपके दिमाग में बैठ जाएंगे तो अभी सही जो है इनको याद करना सुरू करिये चाहे आप लोग जो है यहाँ पर लिखिये चाहे बुक में से आप अपने नोट्स बनाईए चाहे आप PDF लीजिए लेकिन अभी सही याद करना सुरू करिये क्योंकि आपके पास टाइम इतना नहीं है क्योंकि आपको राजिस्थान के जीके के अलावा syllabus में और भी topic जो है वो करने होंगे ठीके syllabus जो है रीट मेंस का syllabus बहुत जादा है इसी तरीके से 2nd grade 1st grade का syllabus भी जादा है तो यहाँ पर राजिस्थान का जीके जो है RBSC बुक जो है इनको आप जल से जल जो है वो कवर करें मोती लाल तेजावत को किस रियासत में प्रशाशन द्वारा रोका गया और मासिक भत्ता दिया गया मोती लाल तेजावत को किस रियासत में प्रशाशन द्वारा रोका गया और मासिक भत्ता दिया गया तो उदेपूर रियासत जो है इसका जो प्रशाशन है इसने इनको रोका राज्य में मीना विद्रोहो की सुरुआत कहां से हुई राज्य में मीना विद्रोहो की सुरुआत कहां से हुई तो ये जहाजपुर परगना से हुई राज्य में मीना विद्रोहो जो है इसकी सुरुआत जो है वो कहां से होती है तो जहाजपुर परगना से होती है और ये कहां है ये उदेपुर राज्य में है 42 वी देवली रेजिमेंट और 43 वी एरिनपुरा रेजिमेंट जो है इसे के स्थान पर मीना कोर की स्थापना कब की गई तो 42 वी देवली रेजिमेंट और 43 वी रेजिमेंट इसको जो है वो समाप्त कर दिया गया 1921 में और इसके स्थान पर जो है वो मीना कोर की स्थापना की गई ठीक है तो ये चीज़ वो ध्यान में रखेंगे कि 42 वी देवली रेजिमेंट और 43 वी एरिनपुरा रेजिमेंट के स्थान पर मिर्णा कोर की स्थापना 1921 इसवी में की गई थी बहुत ज़्यादा important question है ये मेरवारा बटालियन का मुख्याले कहां परिस्तित था मेरवारा बटालियन का मुख्याले कहां परिस्तित था तो ये था व्यावर में और व्यावर कहां है अजमेर में है मेवार भीलकोर का मुख्याले जो है वो कहां पर था मेवार भीलकोर का मुख्याले कहां पर था तो ये खेरवारा उदेपुर में था तो इस तरीके से आपका जो अध्याय चार है राजिस्थान में जन जाती है आंदोलन तो इसमें से most important 25 question जो है वो निकल कर आए है और ये 25 question आपको इतने अच्छे तरीके से याद होने चाहिए एक भी question जो है वो ignore नहीं करना है और ऐसा नहीं करना है कि आपको याद ना रहें कैसे भी आप इसको जो है वो याद करें तो चलिए मिलते हैं next video में जहां हम chapter 5 के question answer करेंगे Thank you